Hi friends, welcomes you all on ME Igniter. Today I am going to discuss uh, another aspects of uh, acetylene gas purifier. Last के वीडियो में मैं आप लोगों को I have already discussed about acetylene gas purifier and उसमें मैंने आप लोगों को डेफिनेशन बताया था एंड नेसेसिटी के बारे में बताया था कि why we are using a acetylene gas purifier when we are going to welding और कटिंग। सो उस वीडियो में मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। नाउ इस वीडियो में मैं आप लोगों को कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग के बारे में बताऊंगा कि Acetylene gas purifier का कंस्ट्रक्शन कैसा होता है, उसकी बनावट कैसी होती है और वो कैसे वर्क करता है। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करूंगा। सो लेट्स मूव अहेड और कंस्ट्रक्शन के बारे में पहले हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि कंस्ट्रक्शन क्या होता है दोस्तों। तो चलिए, मैंने यहाँ पे ये आपका आ, मैंने लास्ट वीडियो में भी दिखाया था, ये जो है Acetylene gas purifier का डायग्राम है और इसी से हम लोग इसके वर्किंग प्रिंसिपल को वर्किंग को समझेंगे। सबसे पहले हम लोग इसके कंस्ट्रक्शन के बारे में समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले अगर कंस्ट्रक्शन की बात करें तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। सबसे पहला पॉइंट इसमें होगा कि मैं ला, लास्ट के वीडियो में बताया था कि it is it is in cylindrical shape, है ना। आ, तो ये जो डिवाइस होता है ये सिलेंड्रिकल शेप में होता है। मैं लिख देता हूँ इट इज इन सिलेंड्रिकल, यानी कि ये बेलन बेलनाकार शेप में होता है। अभी आप लोगों को ये डायग्राम जो देख दिख रहा है दोस्तों, ये तो सिलेंड्रिकल नहीं है, लेकिन इसका जो एक्चुअल एक्चुअल जो डायग्राम होता है वो कुछ इस तरह होता है, सिलेंड्रिकल टाइप का, ऐसा ऐसा। लेकिन चूंकि इसमें मेरे को वर्किंग को एक्सप्लेन करना है और इसको फ्रंट, इसका ये फ्रंट व्यू है, है ना, ये जो प्यूरिफायर है इसका फ्रंट व्यू यहाँ पे दिखाया गया है, लेकिन ये होता है सिलेंड्रिकल शेप में, ठीक है दोस्तों। तो it is in cylindrical shape, पहला पॉइंट तो कंस्ट्रक्शन में ये हो गया। अब चूंकि सिलेंड्रिकल शेप में है तो इसका कुछ अपना डायमीटर भी होगा, है ना, ये डायमीटर भी होगा और इसका अपना कुछ लेंथ भी होगा दोस्तों, तो लेंथ भी होगा। तो इसका जो डायमीटर होता है दोस्तों, यानी कि व्यास, वो 50 मिलीमीटर से तुम्हारा आपका 200 मिलीमीटर तक आता है, ठीक है। और लेंथ जो होता है वो आपका 250 मिलीमीटर का लेंथ होता है दोस्तों, ठीक है। ये इसका डायमेंशन हो गया। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि its diameter its diameter is 50 millimetre to 200 millimetre and length is 250 millimetre. Okay friends, तो ये हो गया, यानी कि ये एक सिलेंड्रिकल शेप का डिवाइस होता है जिसका डायमीटर 50 मिलीमीटर से 200 मिलीमीटर तक के रेंज में आता है तथा जो लेंथ है, स्टैंडर्ड लेंथ है, वो आपका 250 मिलीमीटर है। अब इसके थर्ड पॉइंट्स में आते हैं। इसके कंस्ट्रक्शन में जो थर्ड पॉइंट है वो ये है कि it consist, consist three compartment, यानी कि इस ये जो से, जो प्यूरिफायर है इसमें तीन कंपार्टमेंट होता है, यानी कि इसको तीन भागों में बांटा गया है। एक पहला कंपार्टमेंट, दूसरा कंपार्टमेंट, तीसरा कंपार्टमेंट, पहला, दूसरा, तीसरा। इसमें भी आप लोगों को दिख रहा होगा दोस्तों, ये फर्स्ट कंपार्टमेंट, ये सेकंड कंपार्टमेंट, ये थर्ड कंपार्टमेंट। तो ये कंपार्टमेंट यानी कि इसको तीन भागों में बांटा गया है, तीन, तीन पार्ट में बांटा गया, पहला पार्ट, दूसरा पार्ट, तीसरा पार्ट, है ना। मैं वर्किंग जब एक्सप्लेन करूंगा तो आप लोगों को समझ में आएगा, है ना। अब ये तीनों पार्ट में क्या होता है इसको भी मैं इस कंस्ट्रक्शन में लिख देता हूँ। तो इसमें, अ, it consist three compartments, यानी कि इसमें, अ, थ्री, अ, कंपार्टमेंट्स होते हैं। फर्स्ट कंपार्टमेंट्स में जो होता है दोस्तों, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, फर्स्ट, फर्स्ट कंपार्टमेंट्स जो होता है उसमें it contains pumice stone, यानी कि जो पहला कंपार्टमेंट होता है उसमें प्यूमिक स्टोन होता है। It is very important to know you, है ना, क्योंकि इसको जानना बहुत ज़रूरी है कि फर्स्ट कंपार्टमेंट में क्या होता है। तो फर्स्ट कंपार्टमेंट में प्यूमिक स्टोन होता है। इसी तरह से सेकेंड कंपार्टमेंट में क्या होता है, तो सेकेंड कंपार्टमेंट it consist आपका pumice stone is nothing, uh, it is a, uh, जो प्यूमिक स्टोन होता है it is made, uh, when, uh, lava is added with water, यानी कि लावा को पानी के साथ अगर हम लोग मिला देते हैं तो प्यूमिक स्टोन बनता है। और ये एक ऐसा स्टोन होता है जो कि मॉइस्चर को रिमूव करता है। इसमें क्या होता है कि छोटा छोटा होल टाइप का होता है है ना, स्मूथ नहीं होता है, खुरदुरा होता है ये स्टोन, ठीक है। तो खुरदुरापन इसमें ज़्यादा होता है, यानी कि जो लावा आप लोगों ने देखा होगा, अगर लावा में हम लोग पानी मिक्स कर दें तो ये वाला प्यूमिक स्टोन बनता है दोस्तों। अब सेकेंड कंपार्टमेंट क्या है, तो इट कंटेंट्स, सेकेंड कंपार्टमेंट क्या कंटेंट करके रखता है, purifying chemical, P U R I F, purifying, यानी कि जो दूसरा कंपार्टमेंट है उसमें प्यूरिफाइंग केमिकल्स होता है। इट कंटेंट्स प्यूरिफाइंग केमिकल्स, यानी कि ये जो दूसरा कंपार्टमेंट है इसमें प्यूरिफाइंग केमिकल भरा होता है दोस्तों। इसी तरह से फिर थर्ड कंपार्टमेंट में आ जाते हैं। थर्ड कंपार्टमेंट, तो जो थर्ड कंपार्टमेंट है दोस्तों, it contains filter wool, filter यानी कि ये फिल्टर वुल इसमें होता है। ये थर्ड कंपार्टमेंट है, इसमें फिल्टर वुल भरा होता है दोस्तों। तो आप लोगों को पता चल गया इसका कंस्ट्रक्शन कि ये एक सिलेंड्रिकल शेप का डिवाइस होता है जिसका डायमीटर 50 मिलीमीटर से 200 मिलीमीटर तथा स्टैंडर्ड लेंथ 250 मिलीमीटर का होता है। इसके अंदर तीन कंपार्टमेंट यानी इसको तीन भागों में बांटा गया है और तीनों में अलग अलग मटेरियल रखा गया है। पहले कंपार्टमेंट में प्यूमिक स्टोन रखा गया है, सेकंड कंपार्टमेंट में प्यूरिफाइंग प्यूरिफाइंग केमिकल्स रखा गया है, थर्ड कंपार्टमेंट में फिल्टर वुल रखा गया है दोस्तों। तो इस तरह का इसका एक कंस्ट्रक्शन होता है, बनावट होता है दोस्तों। अब हम लोग इसके वर्किंग को समझने की कोशिश करते हैं कि ये वर्क कैसे करता है। हम लोगों ने इसके बारे में समझ गया है कि ये काम क्या करता है, किस लिए इसका यूज करते हैं, लेकिन हम लोगों ने कैसे ये वर्क करता है ये नहीं समझा है। तो आगे बढ़ते हैं और वर्किंग को समझते हैं दोस्तों। तो वर्किंग, वर्किंग को समझते हैं। तो वर्किंग ये देखिए दोस्तों, ये हमारा आ, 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 आपका डायग्राम है Acetylene गैस प्यूरिफायर का। तो जैसा कि मैं बता दिया हूँ इसका कंस्ट्रक्शन में सबसे पहले क्या होता है कि यहाँ से ये क्या होता है कि यहाँ से हम लोग क्या करते हैं, जनरेटेड एसिटिलीन को यहाँ से इनलेट देते हैं, यानी कि यहाँ से अंदर लेते हैं, है ना। जो जनरेटेड एसिटिलीन है, जो लो प्रेशर जनरेटर से जनरेटेड एसिटिलीन है, उसको हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से इनलेट लेते हैं। यहाँ से लेने के बाद सबसे पहले हम लोग उसको फर्स्ट कंपार्टमेंट में ले जाते हैं दोस्तों। फर्स्ट कंपार्टमेंट में ले जाने के बाद यहाँ पे फर्स्ट कंपार्टमेंट में क्या होता है कि फर्स्ट कंपार्टमेंट में remove moisture, moisture from गैस। जब पहले कंपार्टमेंट में ये गैस हमारा जो जनरेटेड Acetylene गैस पहले कंपार्टमेंट में जाती है तो वहाँ पे जो जनरेटेड Acetylene गैस में मॉइस्चर होता है उसको रिमूव किया जाता है। किसके द्वारा? प्यूमिक स्टोन के द्वारा। प्यूमिक स्टोन क्या करता है कि जनरेटेड एसिटिलीन से मॉइस्चर को रिमूव करता है। और उसके बाद क्या होता है कि मॉइस्चर रिमूव होने के बाद जो Acetylene गैस है वो इस बफल प्लेट से, यहाँ पे देखिए बफल प्लेट लगा हुआ है, बफल प्लेट में छोटा-छोटा होल होता है, इस होल से जो Acetylene गैस है वो सेकेंड कंपार्टमेंट में एंट्री करता है। अब चूंकि आप लोग पता है कि सेकेंड कंपार्टमेंट में क्या होता है, प्यूरिफाइंग केमिकल्स होता है, यहाँ पे प्यूरिफाइंग, प्यूरिफाइंग केमिकल्स। तो जब यहाँ पे गैस बफल प्लेट की सहायता से एंट्री करता है तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे दो चीज को रिमूव करता है, यहाँ पे रिमूव सल्फरेट एंड फॉस्फोरेटेड हाइड्रोजन, यानी कि सेकेंड कंपार्टमेंट में क्या होता है कि जो कि केमिकल्स प्यूरिफाइंग केमिकल्स होता है वो क्या करता है कि जो जनरेटेड एसिटिलीन है उससे सल्फ्यूरेटेड एंड फास्फोरेटेड हाइड्रोजन को रिमूव कर देता है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद फिर जो Acetylene गैस है वो बफल प्लेट के होल के द्वारा थर्ड कंपार्टमेंट और लास्ट कंपार्टमेंट में एंट्री करता है दोस्तों। तो आप लोगों को पता है कि इस लास्ट कंपार्टमेंट में फिल्टर, फिल्टर वूल लगा होता है। अब ये फिल्टर वूल क्या करता है कि रिमूव, रिमूव लाइम डस्ट, क्या करता है ये लाइम डस्ट को रिमूव करता है जनरेटेड एसिटिलीन से। तो इस तरह से जितने भी, अ, इम्प्योरिटीज हैं हमारे, अ, रहती हैं हमारे जनरेटेड Acetylene गैस में, उसको ये जो, अ, Acetylene गैस purifier है वो प्यूरिफाई कर देता है दोस्तों। एक रहा अमोनिया, तो अमोनिया को दोस्तों, अ, अमोनिया जो होता है यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, लास्ट में एक अमोनिया बचता है, तो अमोनिया को अमोनिया, अ, जनरेटर में ही रिमूव हो जाता है दोस्तों, क्योंकि अमोनिया, अ, जो हमारा जो जनरेटर होता है उस, उसमें जो हमारा जनरेटेड एसिटिलीन है वो वाटर से हो करके फिर आउटलेट पे निकलती है। तो जब वाटर से क्या होता है कि अमोनिया वाटर में ही, वाटर के द्वारा रिमूव किया जाता है जनरेटर में, ठीक है दोस्तों। और बाकी सारी इम्प्योरिटीज़ ये हमारा प्यूरिफायर रिमूव करता है दोस्तों। फिर यहाँ पे थर्ड कंपार्टमेंट जब लाइम, लाइम डस्ट रिमूव हो जाता है, फिर इसको आउटलेट वाल्व से हम लोग बाहर लेते हैं, और जब बाहर लेते हैं तो यहाँ पे हमें pure C two H two मिलता है, और इस pure C two H two को हम लोग यूज करते हैं कटिंग और वेल्डिंग में दोस्तों। तो इस तरह से इसका वर्किंग हो गया और ये वर्क करता है। आप लोग नोट्स बनाने के लिए इस तरह से आप लोग लिख सकते हैं, कंपार्टमेंट, कंटेंट्स और remove, impurity removes. First compartment, second compartment, third compartment. First compartment में क्या होता है, प्यूमिक स्टोन, क्या रिमूव करता है, मॉइस्चर। सेकंड कंपार्टमेंट में क्या होता है, सेकंड कंपार्टमेंट ये रहा, सेकंड कंपार्टमेंट में क्या होता है, प्यूरिफाइंग केमिकल्स, और वो क्या करता है, सल्फ्यूरेटेड हाइड्रोजन और फास्फोरेटेड हाइड्रोजन को रिमूव करता है। थर्ड कंपार्टमेंट में क्या होता है, फिल्टर वूल होता है, ये क्या करता है, लाइम डस्ट को रिमूव करता है। बाकी अगर कोई पूछता है कि अमोनिया फिर कहाँ गया, तो अमोनिया फ्रेंड्स जनरेटर में ही रिमूव हो जाता है, है ना, पानी के द्वारा, वाटर के द्वारा। तो इस तरह से जितने भी इम्प्योरिटीज़ हैं उसको रिमूव कर दिया जाता है, और फिर जब ये प्योर हो जाता है फिर इसको वेल्डिंग और कटिंग में यूज करते हैं दोस्तों। तो I hope you all enjoy this video and, uh, यहीं पे हम लोग इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। Thank you for your kind attention.